C.I.E.T. N.C.E.R.T. दौरा प्रस्तुत है दादी, मौसी और मामी की गोद की तरहा उनकी धारा में दुबगियां लगाया करता। परन्तु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चड़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थी। मैं हैरान था कि यही दुबली पतली गंगा, यही यमुना, यही सतुलज समतल मैदानों में उतर कर विशाल कैसे हो जाती हैं। इनका उचलना और कूदना, खिल खिला कर लगातार हंसते जाना, इनकी यह भाव भंगी, इनका यह उल्लास कहां गायब हो जाता है मैदान में जाकर। किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतुहल और विश्मय नहीं होता, जितना की इन बेटियों की बाल लीला देखकर। प्रिष्ट संख्या 13, कहां यह भागी जा रही हैं? वह कौन लक्ष है जिसने इने बेचैन कर रखा है? अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी, अगर इनका हृदय अत्रिप्त ही है, तो वह कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा? बर्फ जली नंगी पहाड़ियां, छोटे छोटे पौधों से भरी घाटियां, बंधूर अधित्यकाएं, सरसब्ज उपत्यकाएं, ऐसा है इनका लीला निकेतन। खेलते खेलते, जब ये जरा दूर निकल जाती हैं, तो देवतार, चीड, सरू, चिनार, सफेदा, कैल के जंगलों में पहुँचकर, शायद इन्हें बीती बातें याद करने का मौका मिल जाता होगा। कौन जानें, बुढधा हिमालय अपनी इन नटखट बेटियों के लिए कितना सिर्धुनता होगा। बड़ी बड़ी चोटियों से जाकर पूछिए, तो उत्तर में विराट मौन के सिवाए उनके पास और रखा ही क्या है। सिंधु और ब्रह्म पुत्र ये दो ऐसे नाम हैं, जिनके सुनते ही रावी, सतलुज, व्यास, चनाब, जेलम, काबुल, अर्थात कुभा, कपिशा, गंगा, यमुना, सर्यू, गंडक, कोसी आदी, हिमालय की छोटी बड़ी सभी बेटियां आखों के सामने नाचने लगती हैं, वास्तब में सिंधु और ब्रह्म पुत्र स्वयम कुछ नहीं है, दयालू हिमालय के पिखले हुए दिल की एक-एक बूंद, न जाने कब से इकठा हो होकर, इन दो महा नदों के रूप में समुद्र की और प्रवाहित होती रही है, कितना सौ भाग्यशाली है वह समुद्र, जिसे परवत राज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ पकड़ने का श्रे मिला, जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा, उनके खयाल में शायद ही यह बात आ सके, कि बूढे हिमालय की गोद में बच्चियां बन कर ये कैसे खेला करती है, माबाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप, पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्शक भले न हो, लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ, वह रूप कि हिमालय को, ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी जिजक नहीं होती है, प्रिष्ट संख्या 14 कालिदास के विर्ही यक्ष ने अपने मेग दूद से कहा था, वेत्रवती अर्थात बेतवा नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना, तुम्हारी वह प्रियसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी, यह बात इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई, और सोचा कि शायद उस महा कवी को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था, दरसल, जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शकलों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुँचेगा, काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है, किन्तु माता बनने से पहले, यदि हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें, तो क्या हर्ज है? और थोड़ा आगे चलिए, इन ही में अगर हम प्रियसी की भावना करें, तो कैसा रहेगा? ममता का एक और भी धागा है, जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं, बेहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया है, एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी, थो लिंग तिब्बत की बात है, मन उचट गया था, तबियत धीली थी, सतलच के किनारे जाकर बैठ गया, दोपेहर का समय था, पैर लटका दिये पानी में, थोड़ी ही देर में उस प्रगती शील जलने असर डाला, तन और मन तासा हो गया, तो लगा मैं गुनगुना ने, जय हो सतलच बेहन तुमारी, लीला अचरज बेहन तुमारी, हुआ मुदित मन हटा खुमारी, जाओ मैं तुम पर बलिहारी, तुम बेटी यह बाप हिमालाए, चिन्तित पर चुप चाप हिमालाए, प्रकृती नटी के चित्रित पट पर, अनुपम अद्भुत चाप हिमालाए, जय हो सतलच बेहन तुमारी, लेखक नागारजुन, प्रिष्ट संख्या पंद्रह, प्रश्ण अभ्यास, लेख से, प्रश्ण एक, नदियों को मा मानने की परंपरा, हमारे यहां काफी पुरानी है, लेकिन लेखक नागारजुन, उन्हें और किन रूपों में देखते हैं? प्रश्ण संख्या दो, सिंधु और ब्रह्म पुत्र की क्या विशेश्टाएं बताई गई हैं? प्रश्ण संख्या तीन, काका कालेल करने, नदियों को लोक माता क्यों कहा है? प्रश्ण संख्या चार, हिमालाय की यात्रा में लेखक ने, किन किन की प्रशंसा की है? लेख से आगे, एक, नदियों और हिमालाय पर, अनेक कवियों ने कविताएं लिखी हैं. उन कविताओं का चायन कर, उनकी तुलना, पाठ में नहित नदियों के वर्णन से कीजिए. 2. गोपाल सिंग नेपाली की कविता हिमालाय और हम, रामधारी सिंग दिनकर की कविता हिमालाय, तथा जैशंकर प्रसाद की कविता हिमालाय के आंगन में पढ़िये और तुलना कीजिए. 3. यह लेख 1947 में लिखा गया था, तब से हिमालाय से निकलने वाली नदियों में क्या-क्या बदलाव आए हैं. 4. अपने संस्कृत शिक्षक से पूछिए कि काली दास ने हिमालाय को देवात्मा क्यों कहा है? अनुमान और कल्पना एक, प्रस्तुत लेख में नदियों के द्रिश्य वर्णन पर बल दिया गया है. किसी नदी की तुलना अलहर बालिका से कैसे की जा सकती है, कल्पना कीजिए. 2. नदियों से होने वाले लाभूं के विशय में चर्चा कीजिए. और इस विशय पर बीज पंक्तियों का एक निबंध लिखिए. प्रिश्ट संख्या सोलह भाशा की बात अपनी बात कहते हुए लेखक ने अनेक समानताएं प्रस्तुत की हैं. ऐसी तुलना से अर्थ अधिक स्पष्ट एवं सुन्दर बन जाता है. उदाहरन क संभ्रांत महिला की भांती वेप्रतीत होती थी. माँ और दादी मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में दुबगियां लगाया करता है. अन्य पाठों से ऐसे पांच तुलनात्मक प्रियोग निकाल कर कक्षा में सुनाईए और उन सुन्दर प्रियोगों को कौपी में भी लिखिये. दो. निर्जीव वस्तुओं को मानव संबंधी नाम देने से निर्जीव वस्तुओं भी मानो जीवित हो उठती हैं. लेखक ने इस पाठ में कई स्थानों पर ऐसे प्रियोग किये हैं, जैसे क. परन्तु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चड़ा, तो वे कुछ और रूप में सामने थी. ख. काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है. पाठ से इसी तरह के और उदाहरन ढूंडिये. तीन. पिछली कक्षा में आप विशेशन और उसके भेदों से परिचय प्राप्त कर चुके हैं. इन विशेशन और विशेश्य संग्या का मिलान कीजिए. विशेशन संभ्रांत चंचल समतल घना मूसलधार विशेश्य वर्षा जंगल महिला नदियां आंगन. उदाहरन के लिए मूसलधार का मिलान वर्षा से होगा. चार द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं. इस समास में और शब्द का लोप हो जाता है. जैसे राजा डैश रानी द्वंद्व समास है जिसका अर्थ है राजा और रानी. पाठ में कई स्थानों पर द्वंद्व समासों का प्रियोग किया गया है. इन्हें खोचकर वर्ण माला क्रम शब्द कोश शैली में लिखिए. पांच. नदी को उल्टा लिखने से दीन होता है. जिसका अर्थ होता है गरीब. आप भी पांच ऐसे शब्द लिखिए. जिन्हें उल्टा लिखने पर सार्थक शब्द बन जाएं. प्रत्येक शब्द के आगे संग्या का नाम भी लिखिए. जैसे नदी, दीन, भाव वाचक संग्या, प्रिष्ट संख्या सत्रा, छै. समय के साथ भाशा बदलती है. शब्द बदलते हैं और उनके रूप बदलते हैं. जैसे बेतवा नदी के नाम का दूसरा रूप वेत्र इन शब्दों से ढूंड कर इन नामों के अन्य रूप लिखिए. सतलुच, जेलम, रोपड, चिनाब, विपाशा, वितस्ता, शत्त्रुम, अजमेर, बनारस, रूपपुर, अजैमेरू, वारानसी. साथ, उनके खयाल में शायद ही यह बात आ सके कि बुढ़े हिमाले की गोद में बच्चियां बन कर ये कैसे खेला करती हैं। इसे भी कह सकते हैं, उनके खयाल में शायद यह बात ना आ सके। इसी प्रकार नकारात्मक प्रश्ण वाचक वाक्य कई बार नहीं के अर्थ में इस्तमाल नहीं होते हैं। जैसे महात्मा गांधी को कौन नहीं जानता। दूनों प्रकार के वाक्यों के समान तीन तीन उदाहरन सोचिए और इस द्रिष्टी से उनका विशलेशन कीजिए। यह पाठ यहीं समार्थ होता है। प्रिष्ट संख्या अठारा केवल पढ़ने के लिए फूले कदंब फूले कदंब टहनी टहनी में कंदुक सम झूले कदंब फूले कदंब सावन बीता बादल का कोप नहीं रीता जाने कब से तू बरस रहा ललचाई आँखों से नाहक जाने कब से तू तरस रहा मन कहता है छूले कदंब फूले कदंब फूले कदंब लेखक नागार्चुन अभी आप सुन रहे थे ये पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नईदिल्ली भारत